इंप्रूव्मेंट के रिगार्डिंग कहा गया था किसा काइंडली सर सुजेस्ट कर दिये गुर्णानक देव यूनिवस्टी में आप इंप्रूव्मेंट के पेपर फिल करना चाहते हैं तो उसकी प्रोवीजन क्या है यह बात दिसक्स करेंगे पहले यह मैंने वाई लिखा है कि वाई इंप्रूव्मेंट की जरूरत क्या है कारण यह है कि कुछ वियर्ड के जो स्टूडेंट हैं उनके 55% मार्क्स नहीं बनते इसको ध्यान से समझ लेना यह ज्यादा जरूरी है जब 2015 में पोस्ट आई थी तो 55% ग्रेजुएशन में चा करदी यह 55-45% हो गया लेकिन वह कुछ पीरेड के लिए था तो वह पीरेड़ अब खत्म हो चुका है पीरेड़ खत्म होने के बाद आटोमेटिकली अब जो इलिजिबिल्टी है वह पहले वाली सरकार की जो 55% फ्रॉम ग्रेजुएशन हाना आपको माक्स चाहिए तो बीए यह बात डिफरेंट है कि इसका सलेक्षन टेस्ट जाम मेरिट बनने में फाइदा है के नहीं है तो वो फाइदा तब है जब टाई होता है अधरवाई इससे पहले सलेक्षन टेस्ट या टी एटी जाँ एज आती है सबसे पीछे यह आते हैं अब दो बाते हैं ये हैं कि वो लोग जिनके 55 से माल लीजिए 45 हैं 50 हैं जां 49 हैं नैचरली उनको हर हालत में अगर B.I.D. उनोंने कर ली है तो graduation के score increase करने होगे अगर वो general category हैं reserve category हैं तो 5% less करके उनको करने होगे तो उनके लिए गुरुनानक दिव यूनिवस्टी हर साल अनूंस करती है कि improvement के paper लिए जाएंगे इस साल लिए जाएंगे तो मैंने जब बात की कितने साल बाद special chance golden chance होता है तो information ये दी गई कि ऐसा कुछ नहीं होता कि जब हमने chance दिया है तब आपको वो permission VC से लेके आपको ये fill करना होगा तो ये बात दो जनों से मिली लेकिन कितनी ये सही है मेरा question basically था fees के regarding उसकी बाद में बात करता हूँ पहले ये हो गया कि हर हालत में अगर government job में जाना है उसका eligibility criteria पूरा करने के लिए 55% marks चाहिए तो दूसरा question ये पैदा होता है क्या improvement और additional paper के same नहीं है अगर हम additional paper दे दे for example graduation का मैंने history का additional paper दे दिया और history में से मैंने 70% ले ले गया और पहले मेरे 54% marks दे तो ये करके 55 से plus बन गए है ऐसा नहीं है ये आपके जो paper है additional के marks हैं ये सिर्फ qualifying marks है कि आपने बेशक 60 लीजिए 70 कोई फरक नहीं पड़ता आपने qualify करना है exam के आप eligible हो जब आपकी merit अगर बननी है उसकी weightage अगर consider की जाती है तो वो आपके graduation की होनी है दो बाते हैं एक तो है कि 55 minimum qualifying marks है वो करना जरूरी है हम merit में आने के लिए कि 55 से मैं ज्यादा ले लो उसका फाइदा किसी case में हो सकता है कारण यह है पहले पता के आया हूँ के पहले selection test फिर TET उसके बाद age अगर यह सारा कुछ match करता है आपका tie कर जाता है अना date of birth भी match कर गी फिर वो आपके graduation के marks देखेंगे तो यहाँ पर भी होया क्या हुआ कि additional एक different concept है वो देना वो आपने government job के लिए eligibility बनाना है को subject कम elective प करना है तो यहाँ पर improvement है दूसरी बात अब improvement के लिए क्या सारे paper देने होते है एक paper देना होता है तो यह भी उन्होंने कहा कि जितना जितने आप चाहते हो procedure क्या है यह समझ लिए online apply करो गया form fill कर दिया उसमें आपका email और phone number वो जो add हो गया वो इसलिए क्योंकि आपको information दी है first है कि permission from vice chancellor उससे permission लेने के लिए जो आप फैला form fill online करते हो वहाँ visit नहीं करते उसकी फीस 25,000 है जोर का जटका थोड़ा दीरे से लग रहा है 25,000 है this is the amount and important amount तो आपको यहां तक जाना है यह पे करने होगे इसके इलावा exam fees होगी वो exam fees अप कितने exam देते हो उसके मताबक ह लेकिन उन्होंने कहा कि 30,000 के करीब खर्चा आ जाता है यह जैसे मेरे से word बोलेगे वैसे मैं आप बता रहा हूँ मैंने कितने धंग से question पूछे हैं और information add होगी इस video के comment जा question कर देना मैं add on भी कर दूँगा तो it means कि यह examination fees है 5000 है यह clear मत समझना कि अगर आप सारे exam दोगे तो यह बढ़ भी सकती है 50,000 बनगी भी गलत हो गया तो यह खर्चा आपका आएगा यह आने के बाद आप examination form fill करोगे फिर online और fill fill करने के बाद आप का जो भी exam होते हैं जो date sheet normal है अगर improvement की है तो वो उसके हिज़ाब से आप exam देते हो इसके इलाबा और को question है number of paper कितने भी दे सकते हो ना ज्यादा दोगे तो improvement के chance ज्यादा है practical subject के लिए clarity नहीं थी एक शक्स ने तो यह कहा कि आपको college से यह important है जैसे science है geography है practical subject जिसमें होता है college में admission लेके आपको college का 75% lecture इन्होंने attend किये हैं यह certificate लेना पड़ता है plus practical का अगर वो ले लेते हो तो science subject जहां आप practical subject क यह जो है additional जा improvement दोनों ही वो फिर दे सकते हो यह unclear रहा क्योंकि दूसरे शक्स ने यह कहा मैंने के ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई paper आप नहीं दे सकते यह बात है जब भी practical आता है तो आपको through college आना पड़ता है college में admission लेके 75% का यह लेके तो आप exam दे सकते हो तो दूसरे शक ने कहा कि यह थोड़ा feasible है क्योंकि प्रैक्टिकल के exam normally नहीं बच्चे दे रहे तो annual system है यह सैम सिस्टर है गुरुनानिक दे यूनिवरस्टी में annual system 10-12 साल पहले जो था हना अगर उस system में आपने graduation की है तो थोड़ा सा variation होगी अगर semester system में अभी है 2-3-4 साल हुए है तो different हो जा कि क्या तीन साल से पहले वालों के लिए special जा गोल्डन चार्स होता है कि 25,000 फीसिसली है वो कहते है ऐसे नहीं कि आपने improvement करनी है तो 25,000 लगने ही लगने है तो इतनी बात होई बाकी बात मेरी नहीं हो सकी तो अगली बात होगी तो वो इसमें add-on कर दूँगा यह the most important है कि हर साल improvement के लिए allow करना होता है जो भी इनका जो वाइस चांसल ने allow करना होता है इस साल improvement के लिए जाएंगे इस साल 2023 को यह form फिल किये जा रहे हैं यह बात important है next year होंगे नहीं होंगे कितने साल बात होंगे यह अलग बात है जिन्होंने improvement करने हैं वो इस video को बाकी अपने आ नीचे दे दूँगा आप सीधे ही बात कर सकते हैं वहां पर है तो मेरे को भी question पूछ सकते हैं अगर मैं कोशिश करूँगा तो शायद मुझे भी information मिल जाए हम थोड़ा यह होता है कि हम सीधा कहते हैं कि हम यह authority बोल रहे हैं तो teaching community का वो respect होती है तो वो information ज्यादा और clarity से दे देते हैं that is why अब सीधा भी पूछ सकते हो thank you